नमस्कार, हमने पिछली वीडियोस के अंदर राजस्थान के प्रवाह द्रोणियों के बारे में बात कर रहे थे और हमने उसमें बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां और अरब सागर में गिरने वाली नदियों के बारे में बात कर रही कर ली थी। और आज हम बात करेंगे आंतरिक प्रवाह की नदियां। आंतरिक प्रवाह की जो नदियां हैं राजस्थान में, उसका जो कुल जल प्रवाह है वो साठ पॉइंट दो परसेंट है। और अब हम बात करेंगे katali nadi के बारे में। ये जो katali nadi है उसका जो उद्गम स्थल है वो खंडेला की पहाड़ियाँ सीकर से निकलती है, फिर झुंझुनू में बहती हुई चूरू की सीमा पर विलुप्त हो जाती है। और जो katali nadi के किनारे ताम्रयुगीन गणेश्वर सभ्यता विकसित हुई थी। और जो katali nadi का प्रवाह क्षेत्र है उसे तोरावाटी कहा जाता है। और आंतरिक प्रवाह में पूर्णतः बहाव की दृष्टि से सबसे लंबी नदी है katali nadi. आंतरिक प्रवाह में पूर्णतः बहाव की दृष्टि से सबसे लंबी नदी है katali nadi. और अब हम बात करें साबी नदी के बारे में। जो साबी नदी है उसका जो उद्गम स्थल है वो जयपुर के सेवर की पहाड़ियों से होता है, फिर बानसूर, बहरोड, मुंडावर, तिजारा तहसील से ये बहती हुई हरियाणा में प्रवेश कर जाती है और वहाँ पर वो हरियाणा में विलुप्त हो जाती है। उसके बाद अगर हम बात करें kakni nadi के बारे में, जो kakni nadi है उससे उसका जो उद्गम है वो जैसलमेर के कोटरी गांव से होता है और स्थानीय भाषा में इसे मसूरदी कहा जाता है। और आंतरिक प्रवाह की सबसे छोटी नदी है ये kakni nadi, जो कि जैसलमेर में बहती है, वो आंतरिक प्रवाह की सबसे छोटी नदी है। और अब उसके बारे में हम बात करेंगे ghgaghar nadi के बारे में। जो ghgaghar nadi है इसे प्राचीन सरस्वती नदी का अवशेष माना जाता है और ये जिसका उद्गम है वो शिवालिक की पहाड़ियों से होता है जो कि हिमाचल प्रदेश में है। इसका उपनाम है मृत नदी भी कहते हैं ghgaghar nadi को। राजस्थान में ये हनुमानगढ़ जिले के टिब्बी तहसील से तलवाड़ा गांव से ये राजस्थान में प्रवेश करती है। और यहाँ पर जो ghgaghar nadi है यहाँ पर कालीबंगा सभ्यता भी विकसित हुई थी ऐसा माना जाता है। और उसके अवशेष भी मिले हैं सरस्वती नदी के, जिसके किनारे कालीबंगा सभ्यता है। और इसमें जिसमें हमने रूपनगढ़, मेथा, खारी, खंडेला ये जो नदियां हैं ये सांभर झील में गिरती हैं। ये कुछ अन्य सहायक नदियाँ, मतलब जो अन्य नदियां हैं आंतरिक प्रवाह की। अब उसके बाद अगर हम बात करें ruparel nadi के बारे में, जो ruparel nadi है उसका जो उद्गम है वो उदयनाथ की पहाड़ियों से होता है और ये जो दो ही जिलों में बहती है, अलवर और भरतपुर, और इसको बराह नदी भी कहते हैं ruparel nadi को। और अब उसके कुछ जलप्रपातों के बारे में बात कर लेते हैं। चूलिया जलप्रपात है चंबल नदी पर बना हुआ, ये चित्तौड़गढ़ में है। हेमताल जलप्रपात है वो बांगली नदी में बना हुआ है, वो बूंदी में है। और मेनाल नदी भीलवाड़ा में है। सो इस तरह हमारी अभी जितनी भी नदियां थी अरब सागर की, बंगा, बंगाल की खाड़ी की और आंतरिक प्रवाह की नदियां कंप्लीट होती है। सो thank you. जय हिंद, जय भारत।